नमस्कार दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में एक और Portfolio को रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये Portfolio इन्होंने इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया जनवरी 2022 से, एंड तब से लेके अब तक जितने भी इनके Portfolio में स्टॉक है वहाँ पे जो भी बीओडी यानी कि बाय ऑन डिप का अपॉर्चुनिटी इनको मिला है तो इन्होंने उस चीज़ का फ़ायदा उठाया एंड इन्वेस्टमेंट किया है। इनके Portfolio में टोटल 14 स्टॉक है एंड ये चाहते हैं कि इन कंपनीज को लाइफ टाइम के लिए होल्ड करें। सबसे पहली बात कि आप ये गलती करने की मत सोचना, क्योंकि जब भी कोई स्टॉक आप होल्ड कर रहे हो अपने Portfolio में तो आपको कंपनी को पहले तो बाय आपने कर लिया, उसके बाद होल्ड अप कर रहे हो एंड साथ ही साथ आपको ट्रैक भी करना चाहिए। क्योंकि क्या है ना कि स्टॉक मार्केट में काफ़ी अच्छा कहावत है एंड ये मैंने सुना था मिस्टर गौतम बेद से। वो कहते कि आप स्टॉक मार्केट के साथ शादी कीजिए, आप स्टॉक के साथ शादी मत कीजिए। इसका मतलब है कि एक कंपनी खरीद लिया, उसी को लाइफ टाइम के लिए होल्ड कर लिया ज़रूरी नहीं, क्योंकि आपके Portfolio में आज 14 कंपनीज है, बट 14 कंपनीज का जो हाल है आज से 10 साल बाद 20 साल बाद क्या रहेगा वो किसी को नहीं पता, क्योंकि आज के दिन हमारा कंट्री बहुत ज़्यादा तेज़ी से चेंज हो रहा है, राइट। पूरा वर्ल्ड बहुत ज़्यादा ते-, तेज़ी से चेंज हो रहा है, पूरा वर्ल्ड एआई की तरफ जा रहा है, तो किस चीज़ का डिमांड रहेगा किसका नहीं रहेगा वो आज कोई बता नहीं सकता। अभी तक ईवी के ऊपर हम इतना बात कर रहे थे, राइट, जो बैटरी है, जो या फिर लिथियम आयन बैटरीज है, उनके ऊपर इतना ज़्यादा डिस्कस हो रहा था। अभी अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे टेक्नोलॉजी आ चुके हैं, वो बैटरी के रिलेटेड बहुत सारे टेक्नोलॉजी, हाइड्रोजन के रिलेटेड है, ऐसे काफ़ी सारे टेक्नोलॉजी आ चुके हैं। तो कौन सा वाला चल जाएगा फ्यूचर में वो आज के दिन किसी को नहीं पता। तो इस वजह से हाँ, आप होल्ड करना चाहते हो अपने Portfolio के स्टॉक को लंबे टाइम तक, आप टिके रहना चाहते हो स्टॉक मार्केट में, ये अच्छी बात है। आप स्टॉक मार्केट में रहिए, बट एक स्टॉक को ही लाइफ टाइम के लिए होल्ड करना है ज़रूरी नहीं है। उसके बाद इन्होंने बताया कि हर महीने पंद्रह हज़ार का एस I P ये करेंगे एंड, uh, जब भी पॉलीकैब में कोई भी डिप आएगा तो ये इन्वेस्टमेंट वहाँ पे करेंगे। साथ ही साथ कुछ, uh, स्टॉक्स में ये एवरेज करना चाहते हैं, like, uh, Deepak Nitrite, Polycab, S R F, V B L. Okay, सारे अच्छे कंपनीज है, कोई ख़राब कंपनी इनमें नहीं है। एंड, uh, बाईस से लेके पच्चीस परसेंट का सी ए जी आर ये बनाना चाहते हैं अपने Portfolio के ऊपर। तो एक्चुअल में सी ए जी आर वाला जो वीडियो है वो कल पोस्ट करने वाला था मैं, बट संभव हुआ नहीं। तो सी ए जी आर का जो वीडियो है वो आ जाएगा, जो हमने एक नया चैनल बनाया, तो वो बेसिकली चैनल हमने इसी वजह से बनाया कि वो एक लर्निंग का लाइब्रेरी बन जाए, वहाँ पे आपको सारे वीडियोस आपको मिल जाए। तो वो लाइब्रेरी आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए एंड उस चैनल का, नए चैनल का लिंक आपको जो कमेंट सेक्शन है वहाँ पे मिल जाएगा, पिन कमेंट में मिल जाएगा, आप जाके सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो वहाँ पे सी ए जी आर के रिलेटेड पूरा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। इस वीडियो में बोलने जाएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि कैसा इन्होंने Portfolio बनाया, कैसे Portfolio को और Better बनाया जा सकता है। सो, इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है ten lakh twenty five thousand का। करेंटली Portfolio का size eleven lakh fifty four thousand का बन चुका है, यानी कि वन पॉइंट टू नाइन लाख का प्रॉफिट एंड बारह तेरह परसेंट का प्रॉफिट करेंटली इनको हो रहा है।
सबसे पहला कंपनी इनके पास है आरती इंडस्ट्रीज़। तो इधर पे 41,000 का इन्वेस्टमेंट है, अभी 16% का लॉस हो रहा है। तो काफ़ी टाइम से केमिकल कंपनीज चले नहीं है, लास्ट 2-3 दिन से अच्छे खड़े। आरती इंडस्ट्रीज़ ने काफ़ी कैपेक्स किया है, काफ़ी कैपेक्स कर भी रहा है इस टाइम पे। एक्चुअली में इस टाइम में डिमांड में थोड़ा सा स्लो डाउन है एंड, uh, वो एक रीज़न है कि आरती इंडस्ट्रीज़ का स्टॉक काफ़ी टाइम से चल नहीं रहा है, बट कंपनी अच्छा है, मैनेजमेंट अच्छा है, कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो वो भी काफ़ी अच्छा है, तो आपको थोड़ा टाइम इधर पे देना पड़ेगा। तो नेक्स्ट कंपनी एफ एल, अठारह हज़ार सात सौ का इन्वेस्टमेंट है एंड दस साढ़े दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। F L is a good company. Management का ये गाइडेंस है कि हम इस साल यानी कि 2024 फाइनेंशियल ईयर में 20% का प्रॉफिट ग्रोथ लाएंगे अपने बिजनेस में, जो कि एक हेल्दी प्रॉफिट ग्रोथ है। तो वो चीज़ आप देख सकते हो एंड होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। तो नेक्स्ट कंपनी एस्ट्रल, 93,000 का इन्वेस्टमेंट है, 24% का प्रॉफिट हो रहा है। ये भी अच्छा कंपनी, स्ट्रॉन्ग कंपनी, इसको भी होल्ड एंड कंटिन्यू किया जा सकता है। बट, uh, आपको क्या है ना कि देखिए आरती इंडस्ट्रीज एक कंपनी है एंड, uh, एस्ट्रल एक अलग कंपनी, अलग कंपनी यानी कि हम सेक्टर वाइज बात नहीं करें, सेक्टर वाइज तो अलग है, एक केमिकल कंपनी है एंड दूसरा बिल्डिंग मटेरियल वाला कंपनी है। बट ये जो दो कंपनी ना, ये आप कह सकते हो दोनों कंपनी में आपने इन्वेस्टमेंट किया है, दोनों का फ्रेमवर्क अलग अलग है। एस्ट्रल को कौन लोग बाई करेंगे? एस्ट्रल को वो लोग बाई करेंगे जिनको एक कंसिस्टेंट टाइप रिटर्न चाहिए एंड, uh, जिनको मान लो कि ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, मार्केट लीडर के साथ जाना है, तो एस्ट्रल उनके लिए। बट आरती इंडस्ट्रीज़ में इस टाइम पे कौन लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे? जो लोग मान लो कि पेसिमिज्म बाइंग करना चाहते हैं। तो इस टाइम में आरती इंडस्ट्रीज़ की तरफ कोई देख नहीं रहा है, स्टॉक काफ़ी टाइम से चला नहीं है, लगभग 50% से ज़्यादा गिर चुका है एंड, uh, गिरते जा रहा है, कोई ज़्यादा रिकवरी अभी तक आना स्टार्ट नहीं हुआ है। तो ये पेसिमिज्म बाइंग वाले फ्रेमवर्क के अंदर आता है। तो ये दो कंपनी दो अलग-अलग कैटेगरी के अंदर आएंगे। एफएल की बात करें, हम किसके ऊपर बात करें, हम बेसिकली थोड़ा सा एडवांस जा रहे हैं एंड Portfolio को कैसे और Better आप बना सकते हो या और कैसे आप Better सोच सकते हो उसके ऊपर बात करें। देखिए एफएल के केस में आज एफएल का पी रेशियो 50 के ऊपर है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कंपनी खराब है, 50 के पी के ऊपर कंपनी ट्रेड करे एंड कंपनी का जो गाइडेंस है वो 20% का है, सालाना हम 20% प्रॉफिट ग्रो करेंगे। तो इससे अगर दूसरा ऐसा कोई कंपनी है जो कि मान लो कि आज 30 के पी पे या 25 के पी पे एंड वो कंपनी भी 20% का ग्रोथ का गाइडेंस दे रहा है कि हम इतना प्रॉफिट ग्रोथ लाएंगे, तो आपको क्या लगता है कि कौन से कंपनी में रिस्क रिवार्ड ज़्यादा Better है? ऑब्वियसली ये वाले कंपनी में ज़्यादा Better रहेगा जिसका पीई कम है 25 या 30 का। एंड अगेन हम एफएल की बात नहीं करें कि एफएल को आप बेच दीजिए, बट ऐसे सोचना चाहिए कि कैसे Portfolio को और स्ट्रॉन्ग बनाना है, तो क्या-क्या हम कर सकते हैं, स्टेप हम ले सकते हैं एंड रिस्क रिवार्ड को Portfolio लेवल पे कैसे Better बना सकते हैं। तो नेक्स्ट कंपनी बजाज फाइनेंस, 1.7 लाख का सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट आई थिंक इधर पे ही है, 27% का बढ़िया प्रॉफिट हो रहा है, अच्छा company, strong company, strong management, quality growth ला रहा है कंपनी बिजनेस में। अभी तक कंपनी का बिजनेस साइज तो बहुत बड़ा बन चुका है, बट ग्रोथ देखेंगे तो small and mid cap company की तरह आते जा रहा है, तो होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो।
Then C D S L forty seven thousand investment, चार परसेंट का हो रहा है प्रॉफिट। तो आई थिंक ये वाला कंपनी जो है ये काफ़ी लंबे टाइम तक चलेगा। एंड uh, इंडिया में दो ही कंपनी है, N S D L and C D S L. N S D L का लिस्टिंग कुछ टाइम बाद होने वाला है बाजार में, अभी तक हुआ नहीं है। तो बेसिकली ये जो सी डी एस एल वाला कंपनी, आप सोच कर देखिए, डेटा सिंपल देखेंगे तो इंडिया में बहुत कम लोग, लगभग दो या तीन परसेंट लोग डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं। यही नंबर यूएस में, चाइना में बहुत ज़्यादा है। तो ये नंबर इंडिया में आगे जाके बढ़ेगा, क्योंकि अभी धीरे धीरे लोगों को समझ में आ रहा है कि स्टॉक मार्केट में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना ज़रूरी क्यों है, क्योंकि इन्फ्लेशन इतना जल्दी जल्दी यहाँ पे बढ़ते जा रहा है एंड सेविंग्स अकाउंट में उतना इंटरेस्ट मिलता नहीं है। एफडी में पैसा रखेंगे तो पैसा कभी वेल्थ क्रिएट नहीं होगा एफडी के थ्रू कभी। तो इस वजह से लोगों को समझ में आ रहा है धीरे धीरे करके कि स्टॉक मार्केट इंपॉर्टेंट क्यों है। तो सी डी एस एल को उस चीज़ का बहुत बेनिफिट मिलेगा। बेसिकली कैपिटल मार्केट का प्रॉक्सी कंपनी है। Deepak nitrite basically import substitution का प्रॉक्सी है। तो 65,000 इन्वेस्टमेंट, साढ़े सत्रह परसेंट का प्रॉफिट, अच्छा कंपनी, अच्छा मैनेजमेंट, फिनॉल के अंदर मार्केट लीडर है, चाइना प्लस वन इधर पे काम करेगा, कैपेक्स इस टाइम पे हो रहा है। तो आई थिंक काफ़ी सारे ट्रिगर इस टाइम पे एक कंपनी में है। बट दीपक नाइट्रेट को आप एक गलती मत करना, इसको स्पेशलिटी कंपनी मत समझना, स्पेशलिटी केमिकल ये नहीं है, ये कमोडिटी केमिकल है। फिनॉल का प्राइस काफ़ी ऊपर जाता है, काफ़ी नीचे जाता है, वो कमोडिटी केमिकल के अंदर आ जाता है, बट अच्छा कंपनी है। तीन डिमांड eighty four thousand investment, पाँच परसेंट का प्रॉफिट, अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट है, तो डिमांड को होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। तीन fine organic sixty three thousand investment, साढ़े सात परसेंट का प्रॉफिट। तो इस वीडियो में हम बात ही नहीं करेंगे फाइन ऑर्गेनिक के ऊपर, क्योंकि आज पूरा डिटेल में वीडियो हमने पोस्ट किया है। मेन चैनल पे जाइए, Guide to Investing चैनल, तो वहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। फाइन ऑर्गेनिक का वीडियो आज मॉर्निंग को ही हमने पोस्ट किया, मैनेजमेंट का गाइडेंस क्या है, कैपेक्स कितना हो रहा है, वो सारा अपडेट आपको वहाँ पे मिल जाएगा। ओके, तो वीडियो जाके आप जरूर देखिए। Then happiest mind sixty one thousand investment, साढ़े दस या ग्यारह परसेंट का रिटर्न है। हैप्पीएस्ट माइंड अच्छा कंपनी है एंड कंपनी का जो ग्रोथ गाइडेंस है 2031 तक वो तो काफ़ी अच्छा है, वन बिलियन डॉलर का जो कंपनी वो रेवेन्यू करना चाहता है, ये काफ़ी अच्छा है। बट करेंटली देखेंगे तो कंपनी प्रॉफिट टर्म्स में अच्छा नहीं करे, इतना वैल्यूएशन ज़्यादा इसको मिल रखा है, साठ का पी है, बट दो परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी दिखा रहा है। तो इस टाइम में ग्रोथ नहीं आ रहा है तो स्टॉक भी नहीं चल रहा है, तो देखते हैं कब तक ग्रोथ आता है। कंपनी अच्छा है बट टाइम इस टाइम में थोड़ा ख़राब चल रहा है। Then Jubilant food fifty four thousand investment है एंड चार परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट। जुबिलेंट फूड कंपनी अच्छा है, टाइम इस टाइम में ख़राब चला है एंड एक्चुअली में ऐसा नहीं कि यही कंपनी यहाँ पे ख़राब कर रहा है, दिव्यानी में भी थोड़ा प्रेशर है, बट ऐसा नहीं कि पूरा सेक्टर ख़राब कर रहा है। अगर आप वेस्ट टाइप का परफॉर्मेंस देखेंगे वो कंपनी बहुत बढ़िया कर रहा है, यानी कि इस टाइम में इन्फ्लेशन का काफ़ी ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो रखा है जुबिलेंट फूड में एंड क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टोर एडिशन भी हो रहा है तो रिटर्न रेशियोज थोड़े टाइम के लिए ख़राब रहते हैं ऐसे केसेस में। तो जुबिलेंट फूड में वही चीज़ हो रहा है, नए मैनेजमेंट आए, देखते हैं कैसा काम वो करते हैं। मोल्टेक पैकेजिंग है, सत्ताईस हज़ार इन्वेस्टमेंट एंड आठ साढ़े आठ परसेंट का प्रॉफिट। तो basically Moldtek packaging pharma sector, paint sector इसका प्रॉक्सी कंपनी है, एफ एम सी जी सेक्टर इसका प्रॉक्सी कंपनी है। एंड पेंट में आपको पता है कि कितना कंपटीशन बढ़ रहा है दिन ब दिन एंड ग्रासिम का एंट्री होने वाला है, तो वो चीज़ से फ़ायदा किसको होगा, मोल्टेक पैकेजिंग को ही होगा, क्योंकि पेंट के जो कंटेनर होते हैं वो तो यही कंपनी मैन्युफैक्चर करता है। तो मोल्टेक पैकेजिंग एक proxy company, interesting small cap है।
Then Polycab thirty seven thousand investment, सात परसेंट का प्रॉफिट, अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, मार्केट लीडर है और भी ज़्यादा मार्केट शेयर ग्रैब करना चाहता है कंपनी एंड एक्सपोर्ट मार्केट के ऊपर भी फोकस करना चाहता है कंपनी इस टाइम में, तो बढ़िया है, आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो एंड डिप के लिए वेट कर सकते हो। Then Relaxo fifty six thousand investment, तीन परसेंट का profit. Relaxo is a good company but ये जो कंपनी है चप्पल वाले सेगमेंट के ऊपर ज़्यादा फोकस करता है, जबकि मेट्रो एंड कैंपस शूज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करता है। तो इनके प्राइजेस ये थोड़े प्रीमियम कैटेगरी में आ जाते हैं, Campus and Metro, and margin भी बेटर है मेट्रो का, सबसे बेटर मेट्रो का है। तो अभी कंपटीशन आ चुका है, तो आपको पीयर टू पीयर एनालिसिस ज़रूर एक बार करना, कर लेना चाहिए। रिलैक्सो ने वेल्थ बहुत बड़ा क्रिएट करके दिया, उसमें कोई डाउट नहीं है। मैनेजमेंट जो रमेश दुआ सर है, तो बहुत अच्छा काम मैनेजमेंट ने किया है। बट पास्ट के परफॉर्मेंस के बेसिस पे अगर आप निवेश करते हो सिर्फ और सिर्फ, तो आई थिंक वो सही डिसीजन नहीं है। हाँ, पहले एक ही ऑप्शन था रिलैक्सो, बाटा तो कुछ खास कर नहीं रहा था, बट अभी ऑप्शन आ चुके तो आपको पीयर टू पीयर एनालिसिस ज़रूर एक बार कर लेना चाहिए। The next company S R F and eighty six thousand investment, सात परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, बढ़िया company, strong company, hold and continue आप कर सकते हो। एंड मैंने क्यों एस आर एफ की जगह एस आर एफ का होल्डिंग कंपनी कामा होल्डिंग में निवेश किया, उसके ऊपर वीडियो हमने पोस्ट किया, वो जो नया चैनल बनाया है वहाँ पे जाके आप देख भी सकते हो एक बार। तो link again comment pin comment में आपको मिल जाएगा। तो एस आर एफ अच्छा कंपनी स्ट्रॉन्ग है, अभी तो केमिकल कंपनी में सेक्टर में रिकवरी स्टार्ट हो चुका है, अच्छा टाइम आने वाला है। Then we B L एक लाख चौदह हज़ार इन्वेस्टमेंट, सोलह परसेंट का प्रॉफिट, अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट है, तो hold and continue V B L को आप कर सकते हो। तो दोस्तों ये है इनका पूरा Portfolio. तो टॉप थ्री होल्डिंग है बजाज फाइनेंस, then we B L, उसके बाद है एस्ट्रल, एंड प्रॉफिट कितना कितना मिला है वो भी सारा कुछ आप इधर पे देख सकते हो। तो ओवरऑल Portfolio आपका काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी डाइवर्सिफाइड है, अलग अलग सेक्टर में आपने निवेश किया है। फाइनेंस का सेक्टर है, देन केमिकल सेक्टर है, टेक्नोलॉजी सेक्टर है, बिल्डिंग मटेरियल का सेक्टर है, देन रिटेल सेक्टर है, C D S L capital market वाला कंपनी है, फाइन ऑर्गेनिक अगेन केमिकल के अंदर ही आ जाता है, जुबिलेंट फूड अगेन रिटेल के अंदर आ जाता है, ये क्यू एस एस सेक्टर के अंदर है, मोल्टेक पैकेजिंग ये जो कंपनी है ये अदर्स के अंदर आ जाएगा, and Polycab cables and wires वाला कंपनी अपने ऐड किया, रिलैक्सो फुटवेयर वाला कंपनी आपके पास है। बट क्या है ना कि जो भी कंपनी आपके पास है, चाहे वो पॉलीकैब ही क्यों ना हो, पॉलीकैब मेरे पास भी है, बट हमेशा मैं पॉलीकैब को दूसरे कंपनी के साथ यहाँ पे कंपेयर करता रहता हूँ। पॉलीकैब कैसा कर रहा है कि ये इंडस्ट्रीज कैसा कर रहा है, तो इससे हमको अंदाज़ा मिल जाता है कि हमारा कंपनी कैसा कर रहा है। सिर्फ हमारा ही कंपनी देखेंगे तो लगेगा वही तो राजा है, बट आजू बाजू के खुद के बच्चे सबको अच्छा लगते हैं, बट आजू बाजू के जो बच्चे के रिजल्ट है वो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपके बच्चे का रिजल्ट एक्चुअल में कैसा आ रहा है, राइट। तो ये चीज़ आपको ज़रूर करना चाहिए। एंड इसको स्टॉक मार्केट की भाषा में simply peer to peer analysis कहते हैं, पी टू पी एनालिसिस। तो ये स्मार्ट लोग करते हैं, ये करना कोई ख़राब चीज़ नहीं है। इससे आपका नॉलेज, आपके, आपका जो अंडरस्टैंडिंग है वो कंपनी के ऊपर और भी ज़्यादा इंक्रीज़ होगा, ओके। तो मैं आपको ये नहीं बता सकता कि ये कंपनी को निकाल दो, क्योंकि बहुत सारे लोग ऑफेंड हो जाते कि ये ऐसा कैसे बता दिया कि ये कंपनी तो मेरे Portfolio में है, मैं तो उसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने की सोच रहा हूँ, आपने बता दिया ख़राब है, क्यों ख़राब है, क्यों नहीं चलेगा, इसने तो पास्ट में बहुत अच्छा किया, तो ऐसे ऑफेंड हो जाते लोग। तो मैं आपको यही कह सकता हूँ कि आप पी टू पी एनालिसिस कीजिए एंड कंपनी का गाइडेंस ज़रूर देखिए एंड एक फ्रेमवर्क फॉलो करने की कोशिश करें। हमने फ्रेमवर्क के ऊपर भी वीडियो पोस्ट किया है, वो जो लाइब्रेरी वाला यहाँ पे चैनल है, सिंपल Investing चैनल है, उसको सब्सक्राइब कर लेना, वहाँ पे बहुत सारे लर्निंग आपको मिलेंगे एंड ऑब्वियसली आपका जो Portfolio वो अच्छा करेगा उसको अगर सिंपल तरीके से सीखेंगे एंड फॉलो करेंगे उस चैनल को।
तो दोस्तों आपके हिसाब से Portfolio में क्या कुछ चेंजेस कर लेंगे तो अच्छा होगा, तो आप नीचे इनको कमेंट करके बता सकते हो। चलिए अभी लास्ट में देख लेते कि लॉन्ग टर्म में कितना वेल्थ इनका Portfolio क्रिएट करके दे सकता है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट हमने लिया है उतना जितना अभी Portfolio का साइज़ है। हम 16% का एवरेज रिटर्न लेकर कैलकुलेट करें, जो कि काफ़ी रियलिस्टिक है, क्योंकि एक्सपेक्टेशन अगर रखना है वो तो हम 30-50% का भी रख सकते हैं, पर जितना रियलिस्टिक होगा उतना ही ज़्यादा Better है कैलकुलेशन में। एंड 15 साल तक अगर आप होल्ड करते हो अपने Portfolio को तो 1.07 करोड़ का वेल्थ आप बना लेंगे करेंट इन्वेस्टमेंट के थ्रू, करेंट Portfolio के थ्रू। इसके अलावा इन्होंने बताया कि 15,000 के एसआईपी करेंगे। अभी देखिए वो हम कैलकुलेशन नहीं करें क्योंकि 15, 15 एंड 15 का एक सिंपल रूल है कि 15,000 अगर आप निवेश करते हो, ओके, 15 साल के लिए निवेश करते हो एंड 15% का एवरेज रिटर्न अगर आपको मिले तो 1 करोड़ का वेल्थ बन जाता है। तो इस केस में तो हमने 16% का एवरेज रिटर्न लिया, यानी कि ये 15 की जगह 16 हो जाएगा, तो मोर देन 1 करोड़ का वेल्थ आप इधर से भी बना लेंगे। मोटा मोटी अगर आप रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन करेंगे तो 16% के साथ ही 2 करोड़ का वेल्थ आप बना सकते हो इन नेक्स्ट 15 ईयर्स। एंड, uh, अगर आप एसआईपी बढ़ा सकते हो तो इससे ज़्यादा वेल्थ बनेगा, या अगर सी ए जी आर बढ़ जाता है तो भी इससे ज़्यादा रिटर्न बन जाएगा। बट सी ए जी आर कितना मिलेगा वो हमारे हाथ में नहीं है। हमारे हाथ में दो चीज़ें, एक तो टाइम होराइजन, 15 साल की जगह 20 साल होल्ड करना है या नहीं, तो वो हमारे हाथ में, एंड 15,000 की जगह 20,000 इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं, वो भी हमारे हाथ में। तो ये दो चीज़ हमारे हाथ में, बाकी सी ए जी आर कितना मिलेगा वो हमारे हाथ में नहीं है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। प्लस आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे जिसके थ्रू हर दिन आप एक Better इन्वेस्टर बनते चलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.